ना सबसे पहले आप सोचोगे कि मेरे डिवाइस में डिफर्ड टेक्निकल प्रीव्यू अच्छे से नहीं चलता, मतलब बहुत ही ज़्यादा लैग होता है, तो ये सेटर्स मेरे किसी काम के नहीं है। तो I don't think so ऐसा आपको बोलना चाहिए, क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ एक बहुत ही लो एंड डिवाइस के अंदर। तो मैं अगर अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो आप खेल भी सकते हो। हाँ, अभी डेफिनेटली खेलने लायक नहीं है ये लो एंड डिवाइसेस के अंदर, बट फ्यूचर में जब ये रिलीज के अंदर आएगा, क्योंकि अभी तो ये बीटा के अंदर है, तो ये बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज होगा। एंड अगर आपके पास बहुत ही लो एंड डिवाइस है तो आज नहीं तो फ्यूचर के अंदर आप इसको अच्छे से खेल पाओगे। और अगर आपके पास एक मिड रेंज या फिर हाई रेंज एंड्रॉइड डिवाइस है या फिर एक ठीक ठाक पीसी है, तो फिर तो आप अभी इस चीज को बहुत ही अच्छे से एंजॉय कर सकते हो। So hey guys, welcome back. तो हाँ, आज हम देखने वाले हैं top five one of the best shaders for Minecraft 1.20 और बेसिकली ये डिफर्ड टेक्निकल प्रीव्यू वाले शेडर पैक्स होने वाले हैं। तो deferred technical preview Minecraft Bedrock का नया शेडर सपोर्ट है। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है तो आप मेरी ये वाली वीडियो देख सकते हो। बाकी इन शॉर्ट अगर हम बात करें तो आपको पता होगा आरटीएक्स या फिर रे ट्रेसिंग, तो उसमें कैसे गेम के अंदर लाइटनिंग को इम्प्रूव किया जाता है ताकि गेम के ग्राफिक्स और भी रियलिस्टिक लगे। बट उसके लिए आपको चाहिए एक डेडिकेटेड जीपीयू जो कि रे ट्रेसिंग को सपोर्ट करे। बट यहाँ पे एक और चीज है जो कि है पीवीआर, मतलब फिजिकली बेस्ड रेंडरिंग, और इसी का यूज किया जाता है डिफर्ड टेक्निकल प्रीव्यू के अंदर। बाकी आप उस वाली वीडियो को देख लेना अगर आपको डिटेल में जानना है तो। एंड साथ में एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी है, हम ट्वेंटी के के बहुत ज्यादा क्लोज तो नहीं है, बट हाँ होने वाला है और ये साल भी खत्म होने वाला है, तो देखते हैं इस साल के एंड तक पहुंच पाते हैं कि नहीं। तो इसीलिए कर देना सब्सक्राइब। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना। बाकी चलो स्टार्ट करते हैं। ना जो हमारा सबसे पहला पैक है उसका नाम है वनीला पीवीआर, और इसको एक्टिवेट करते ही आप देख सकते हो कितना कमाल का ये पैक है। और यहाँ पे आप नॉर्मल माइनक्राफ्ट से कंपेयर कर सकते हो इन स्क्रीनशॉट का यूज करके, और देखो कितने कमाल के डायनेमिक शैडोज वगैरह हैं यहाँ पे। तो इसी तरीके से मैं स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा ताकि आप यहाँ से कंपेयर कर पाओ नॉर्मल माइनक्राफ्ट से कितना चेंज आता है इसमें। बाकी यहाँ गेम प्ले भी दिखाऊंगा। गेम प्ले डेफिनेटली प्लेबल नहीं है, बहुत ही कम एफपीएस मिल रहे हैं, बट जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा दिया है, मेरा जीपीयू या फिर मेरा डिवाइस बहुत ही लो एंड है। अगर आपके पास एक मिड रेंज का भी डिवाइस है तो ये बहुत ही अच्छे से चल जाएगा। तो इस चीज को आप एज अ डिस्क्लेमर लेना कि यहाँ पे बस आप देखो कि शेडर कैसा है, अब गेम प्ले पे या फिर एफपीएस पे मत जाओ। बस मैंने यहाँ पे दिखाने के लिए यूज किया है क्योंकि मेरे पास और कोई अच्छा डिवाइस था ही नहीं जो कि इसको अच्छे से हैंडल कर पाए। बाकी यहाँ पे कुछ और स्क्रीनशॉट्स हैं जिनको कि आप देख सकते हो, और सही में ये शेडर बहुत ही औसम है। नाउ जो हमारा अगला शेडर है इसका नाम है लिंक्स शेडर, और यहाँ पे आप इस शेडर का भी स्क्रीनशॉट को देख सकते हो और कंपेयर कर सकते हो नॉर्मल माइनक्राफ्ट से, और ये भी बहुत ही कमाल का है और इसमें भी बहुत ही कमाल की डायनेमिक शेडोज वगैरह आपको मिल जाती हैं। इसका लाइट लेवल हल्का सा डिमर है पहले वाले से, और यहाँ पे आप गेम प्ले भी देख सकते हो। बाकी गेम प्ले में क्या ही दिखाना, एकदम प्लेबल नहीं है, बट देखने में बहुत ही औसम है, एकदम लुक वाइज बहुत ही औसम है। एंड इस वाले पैक के अंदर ना ब्लॉक्स के अंदर हल्का सा थ्री का इफेक्ट भी आता है, मतलब बहुत ही कमाल का थ्री का इफेक्ट आता है। और यहाँ पे जो रिफ्लेक्शन दिख रहा है वाटर के अंदर, ये लगभग हर एक शेडर के अंदर आपको मिल जाएगा। एंड इस शेडर के भी कुछ और स्क्रीनशॉट यहाँ पे देख सकते हो। ये है नाइट टाइम का व्यू, आप देख सकते हो किस तरीके से ये कुछ ओर्स और कुछ मॉब्स हैं वो ग्लो होते हैं। यहाँ पे रेड स्टोन इस पैक के अंदर ग्लो नहीं हो रहा था। ना हमारे अगले पैक का नाम है T bone R T हाँ इस पैक के नाम में RTX है, बट ये RTX के साथ साथ PBR को भी सपोर्ट करता है। तो इस पैक का भी आप स्क्रीनशॉट को देख सकते हो कितने कमाल के हैं और भाई बहुत ही औसम है। इसके अंदर जो थ्री का इफेक्ट आता है वो तो बहुत ही कूल है, आपको मैं आगे दिखाता हूँ। और ये भाई one of the my favourite है, कितना औसम लग रहा है आप देख सकते हो। मतलब लिटरली अगर ये ऑप्टिमाइज हो जाता है आने वाले वर्जन्स के अंदर और ये नॉर्मल डिवाइसेस के अंदर भी अच्छे से चलने लगता है तो भाई बहुत ही ज़्यादा मजा आ जाएगा। बाकी अभी का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से एक लो एंड डिवाइस के अंदर ये चीज़ चल रहा है। बाकी जो सेटअप है वो बहुत ही औसम है, डेफिनेटली I love it. आप यहाँ पे बताओ कमेंट करके आपको ये कैसा लगा। और बाकी इस पैक के अंदर जो रेड स्टोन का और है उसी के ऊपर ग्लो देखने को मिलता है। नाउ जो हमारा अगला पैक है इसका नाम है Climax Shaders और यहाँ पे आप इस पैक के भी स्क्रीनशॉट को कंपेयर कर सकते हो नॉर्मल माइनक्राफ्ट के स्क्रीनशॉट से और ये भी बहुत ही कमाल का है। जो भी ब्राइटनेस लेवल को मेंटेन किया गया है ये बहुत ही सही है इसके अंदर। एंड आप यहाँ पे डायनामिक शेडोज को भी देख सकते हो, बहुत ही अच्छे तरीके से इसको बैलेंस किया गया है। बाकी अगेन यहाँ पे गेम प्ले को देख सकते हो और इसके अंदर भी जो ब्लॉक के ऊपर थ्री का इफेक्ट है वो काफी सही लगता है। बाकी आप यहाँ पे देख के बताओ कैसा लगा ये वाला पैक। बाकी यहाँ पे कुछ और स्क्रीनशॉट हैं जिनको कि आप देख सकते हो जो कि बहुत ही ज्यादा स्टनिंग है, बहुत ही कमाल के लगते हैं देखने में। एंड इसके अंदर नाइट टाइम में कुछ इस तरीके से ब्लॉक्स और मॉब्स ग्लो होते हैं और ये बहुत ही सही लग रहा है। यहाँ पे एकदम परफेक्ट नहीं दिख रहा होगा आपको क्योंकि इसके लिए भी आपको एक अच्छा जीपीयू चाहिए जो कि इस चीज़ को अच्छे से रेंडर कर सके, जो कि मेरे डिवाइस के अंदर तो नहीं हो रहा, बट इसलिए आपको एक आइडिया मिल जाएगा इसको देख के। देन हमारे लास्ट शेडर का नाम है Poggy's Luminous Dreams और ये बहुत ही कमाल का शेडर पैक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कंपैरिजन, इसके अंदर तो भाई एक अलग ही टाइप का कलर आता है और जो कि बहुत ही औसम लगता है। आप देख सकते हो कितना औसम तरीके से ब्राइटनेस को मेंटेन किया गया है। बाकी शेडोज को भी जो डायनेमिक शेडोज हैं और इसके अंदर भी थ्री का बहुत ही कमाल का इफेक्ट आता है और भाई ये सही में बहुत ही कूल है। अगर मैं रैंकिंग करता तो इसको मैं नंबर वन पे रख देता आराम से, क्योंकि इसके जो क्रिएटर है वो बहुत सही है और जो लगातार इसके अपडेट है लाता रहता है तो वो भी एक बहुत अच्छा फैक्टर बन जाता है। क्योंकि जैसे जैसे ये ऑप्टिमाइज होगा, नए नए फीचर्स आएंगे डिफर्ड टेक्निकल प्रीव्यू के अंदर, तो जो शेडर्स है उनको भी अपडेट होना पड़ेगा। बाकी एक बहुत ही बड़ा एस्पेक्ट है जो कि है रिफ्लेक्शन का, जो कि मैं आपको अभी नहीं दिखा रहा क्योंकि थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, बट वो भी हर एक पैक के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब बहुत सारे ब्लॉक के साथ रिफ्लेक्शन बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। बाकी इस पैक के अंदर यहाँ पे नाइट टाइम में आप देखो जो डायमंड और है और जो मॉब्स है उनके अंदर कुछ ग्लो है। बाकी यहाँ दिस इज इट, यही थे पांच शेडर जो कि मैंने चूज किए थे। मेरे हिसाब से ये one of the best shaders हैं अगर आप ट्राई करना चाहते हो डिफर्ड टेक्निकल प्रीव्यू को। बाकी डेफिनेटली और भी शेडर पैक्स होंगे जो भी इन्हीं के जैसे होंगे, उनको मैंने कवर नहीं किया है। अगर आपको किसी ऐसे शेडर के बारे में पता है तो आप कमेंट करके जरूर बताना। बाकी thank you so much for watching. बाकी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आप चाहो तो सब्सक्राइब कर देना, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर देना। बाकी आप डिस्कॉर्ड सर्वर वगैरह भी अपना ज्वाइन कर सकते हो अगर आप यूज करते हो तो।